हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Sanmay Prakash और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल Sarkari Job News. ये 28 April 2020 के बहुत ही इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स क्वेश्चंस हैं। इसका PDF अवेलेबल है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में देख सकते हो या वीडियो खत्म होने से ठीक पहले मेरे बगल में डाउनलोड का लिंक आ जाएगा। तो शुरू करते हैं और आप लाइक बटन दबाना मत भूलना। क्वेश्चन होगा, आरबीआई ने म्यूचुअल फंड इंडस्ट्री के लिए कितनी रकम की स्पेशल लिक्विडिटी स्कीम यानी विशेष तरलता सुविधा का ऐलान किया है? आंसर होगा पचास हजार करोड़ रुपए। ऐसी क्या जरूरत पड़ गई? देखिए, मैंने दो दिन पहले करंट अफेयर्स में आप वीडियो में मैंने बताया था आपको कि अमेरिका की जो म्यूचुअल फंड हाउस है, फ्रैंकलिन टेम्पल्टन कंपनी है, तो वो भारत में भी काम करती है। तो उसने छः म्यूचुअल फंड जो डेट फंड थे उसको बंद कर दिया और उसका कहना था कि लिक्विडिटी की समस्या हो गई है, क्योंकि कोरोना की वजह से लोगों के पास रोजगार का संकट है, बिजनेस नहीं चल रहा है, तो लोग पैसे निकाल रहे हैं वहाँ से और इसकी वजह से जो उनका फंड है उनके रेट्स डाउन हो रहे हैं, इसलिए उसने बंद कर दिया था। तो उसके बंद करने की वजह से एक मार्केट में जो है अलग माहौल गया और ये बन गया माहौल लोगों के बीच में कि अब म्यूचुअल फंड में जो निवेश है वो बेहतर नहीं है। तो और उसके बाद लोगों ने पैसे भी इधर जमा करने अब कम कर दिए हैं, तो उसकी वजह से लिक्विडिटी की समस्या होगी। लिक्विडिटी मतलब तरलता कहते हैं, तरलता मतलब एक शब्द है फाइनेंशियल लैंग्वेज में, आ, मतलब कि कैश का क्रंच हो जाना, लिक्विडिटी की दिक्कत होना। ओके, तो अब जो है आरबीआई ने ये कदम उठाया है, पचास हज़ार करोड़ रुपए की लिक्विडिटी फैसिलिटी दी है, जो कि 27 अप्रैल से 11 मई तक इसका इस्तेमाल करना होगा। ओके, और उसके बाद ये पैसे फिर वापस उनको देने होंगे। ओके, तो ये एक बात है इंपॉर्टेंट। आगे बढ़ते हैं जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है आप सबके लिए। Covid 19 की वजह से किस सरकार ने अब एक साल तक नौकरियों के लिए नई भर्तियों पर रोक लगा दी है? इसका आंसर होगा हरियाणा सरकार। देखिए, हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने कल ही यानी 27 April 2020 को यह ऐलान किया। उन्होंने कहा कि कोरोना के कारण बड़ा आर्थिक संकट पैदा हुआ है और खर्च कम करने के लिए और वित्तीय भार से राज्य को बचाने के लिए सरकार ने यह तय किया है कि अगले एक साल तक नई भर्तियां नहीं होंगी। जो नोटिफिकेशन निकल चुका है वो सभी जो है अब खतरे में पड़ गया है। तो इस संबंध में न्यूज़ भी आई है इंडियन एक्सप्रेस में, आप देख रहे हो, और विपक्ष ने कहा है कि ये तुगलकी फरमान है। देखिए, तो अब इसके साथ ही अब आशंका है कि Covid 19 का हवाला देकर जो अदर स्टेट गवर्नमेंट्स हैं वो भी ऐसा कर सकती हैं और ये भी हो सकता है कि दूसरी सरकारें जो है बिना ऐलान किए ही नौकरियों पर एक तरह से हिडन रोक लगा दें। ऐसे में नई नौकरियों की अनिश्चितता का संकट हो जाएगा। हालांकि कुछ जगहों पर जैसे बिहार, उत्तर प्रदेश, इन सब राज्यों ने वैकेंसी थोड़ी मोड़ी जारी की हुई हैं इस लॉकडाउन के बावजूद। तो हमने जो रोज़गार समाचार बनाया था संडे को, उसमें हमने पूरा डिटेल दिया हुआ है। तो आगे अभी जो हालात हैं Covid 19 की वजह से, तो प्राइवेट जॉब तो से नौकरियों से निकाला जा रहा है लोगों को, और अब सरकारी नौकरियों में भी एक तरह से एक साल के लिए बैन लगना शुरू हो गया है और कदम उठाया है हरियाणा सरकार ने। तो दूसरी नौकरियों पर भी जो सरकारी अलग क्षेत्र की हैं, सरकारी क्षेत्र में, उन सब पे भी दिक्कत हो सकती है, आगे देखना होगा। और रेलवे का बहुत सारे सवाल पूछते हैं लोग कि एनटीपीसी और ग्रुप डी का क्या होगा, कब एग्ज़ाम होगा। देखिए, लॉकडाउन जब तक है तब तक तो सोचिए ही नहीं, और लॉकडाउन के बाद भी आ, मुझे लगता है कि थोड़ा और लंबा जाएगा। इस साल आ, मैं कुछ कह नहीं सकता, लेकिन आशंका है कि शायद इस साल एग्ज़ामिनेशन ना हो पाए, क्योंकि जो एकेडमिक कैलेंडर है उसको भी अब आगे बढ़ाया जा रहा है। जो यूजीसी की एक कमेटी ने रिकमेंड किया है गवर्नमेंट को कि जो जुलाई से सेशन शुरू होता है, यानी सत्र शुरू होता है, शैक्षणिक सत्र कॉलेजेज में, यूनिवर्सिटीज़ में, इंजीनियरिंग कॉलेज में वगैरह वगैरह सब में, तो उसको जुलाई से बढ़ाकर सितंबर कर दिया जाए। तो जब वहाँ ये हालत है, सितंबर कर दिया जाए, तो बाकी नौकरियों का क्या हाल होगा, अब आगे देखना होगा। वैसे एसएससी ने भी कई सारे जो वैकेंसीज थी उसका जो रिज़ल्ट आने थे उस पर भी फ़िलहाल अभी रोक लगाई हुई है। तो आगे देखते हैं क्या होगा, जो भी अपडेट होगा मैं आपको बताऊंगा, लेकिन तैयारी करते रहने चाहिए। ओके, इससे निराश नहीं होना चाहिए, क्योंकि हर तरफ निराशा का माहौल है और यूथ को इस वक्त जो है वो मनोबल बनाए रखना चाहिए। अपनी तैयारी करते रहिए, सीमित संसाधन में पैसे की दिक्कत है फिर भी आप तैयारी करते रहिए। ओके, क्योंकि अगर आप अभी तैयारी नहीं करेंगे अपने एग्जामिनेशन की और अचानक आप घर पे बैठ जाएंगे बिना पढ़ाई किए हुए, तो उससे ये होगा कि जब भी एग्ज़ाम होगा एक साल बाद ज़रूर होना है एग्जामिनेशन, एक साल बाद बहुत सारी नौकरियां आएंगी, जब हालात सुधर जाएंगे तब, तो उस समय आप पर बहुत ज़्यादा पढ़ाई का प्रेशर नहीं होगा। अचानक नहीं ज़रूरत पड़ेगी कि मैं सारा पिछले दो साल का सब कुछ पढ़ लूँ, ऐसी दिक्कत तो नहीं है। आपके माइंड में जो है वो पुरानी चीज़ें रहेंगी, जब आप लगातार पढ़ते रहेंगे तो उसका फ़ायदा होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। और हाँ, आप लोग क्या सोचते हैं हरियाणा सरकार के इस डिसीजन पर, ज़रूर बताइएगा कमेंट करके। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं और अगला क्वेश्चन लेते हैं। पंजाब सरकार ने अर्थव्यवस्था को पटरी पर लाने के लिए किसके नेतृत्व में 20 सदस्यीय विशेषज्ञों की कमेटी का गठन किया है? आंसर होगा इसका मोंटेक सिंह आहलूवालिया। वो कौन है? देखिए, वो अर्थशास्त्री हैं और योजना आयोग के उपाध्यक्ष रह चुके हैं। ओके, मनमोहन सरकार में वो योजना आयोग के उपाध्यक्ष थे। देखिए, पंजाब सरकार ने 25 अप्रैल को इस कमेटी का गठन किया है और इसमें कई सारे विशेषज्ञ हैं, एम गोविंदा राव, रतिन रॉय, अशोक गुलाटी वगैरह वगैरह। टोटल 20 लोग हैं। और ये जो समूह है वो CoronaVirus की वजह से जो बंद राज्य की जो अर्थव्यवस्था जो एक से ठप हो गई है, वैसे तो पूरे देश की अर्थव्यवस्था ठप हुई है, लेकिन उस राज्य ने ये डिसीजन लिया है कि वहाँ की अर्थव्यवस्था को आगे ले जाने की क्या रणनीति बनाई जाए, वो सजेशन देंगे। ओके, और पंजाब के मुख्यमंत्री अमरिंदर सिंह ने यह भी ऐलान किया है कि पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह इस एक्सपर्ट कमेटी को गाइडलाइन देंगे, मार्गदर्शन करेंगे, वो भी बताएंगे कि क्या किया जाए आगे। ओके, तो मोंटेक सिंह अहलूवालिया की बात हो रही है तो उनके बारे में थोड़ा शॉर्ट में बता दूं, वो वर्ल्ड बैंक में काम कर चुके हैं। 1979 में वो वित्त मंत्रालय के आर्थिक सलाहकार बने थे आ, इंडिया में। ओके, और 2001 में वो आईएमएफ के डायरेक्टर, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर में मेंबर थे, यानी वो निदेशक थे। 2004 में वो आईएमएफ से यानी इंटरनेशनल मॉनिटरिंग फंड से इस्तीफा देकर योजना आयोग के डिप्टी चेयरमैन बने थे। और दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अब तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर करना, साथ में बेल आइकन दबाना मत भूलना ताकि नोटिफिकेशन आपको वक्त पे मिल जाए अच्छी पढ़ाई का, अच्छे कंटेंट का। ओके, अगला क्वेश्चन है, किस देश ने कोड़े की सज़ा खत्म करने के बाद अब नाबालिगों को सजाए मौत पर पाबंदी लगा दी है? मतलब फांसी पर पाबंदी लगा दी है नाबालिगों पर, 18 साल से कम उम्र के लोगों पर। इसका आंसर होगा सऊदी अरब। ओके, और सऊदी अरब के किंग सलमान ने 26 अप्रैल को ये फैसला किया कि नाबालिगों के उनके किसी भी गंभीर अपराध पर उनको सजाए मौत यानी फांसी नहीं दी जाएगी। ओके, देखिए हुआ यह है कि इससे पहले भी कोड़े मारने की सज़ा जो थी उसको ख़त्म कर दिया था सुप्रीम कोर्ट ने, और ये माना जा रहा था कि किंग सलमान और उनके बेटे जो प्रिंस, क्राउन प्रिंस है मोहम्मद बिन सलमान, उनके कहने पर ऐसा हुआ है। अच्छा, कुछ लोगों ने कमेंट में ये लिखा था कि कोड़ा क्या होता है। देखिए, कोड़ा आपने फिल्मों में देखा होगा, कोड़े बरसाए जाते हैं, लंबी सी रस्सी होती है, हाथ में पकड़ने वाला होता है और उससे कोड़े मारे जाते हैं, तो वो कोड़ा होता है, वो बहुत अमानवीय होता है। तो सऊदी अरब की जो सत्ता है और किंग है सलमान, और इसके अलावा जो क्राउन प्रिंस हैं, वो वहाँ पर मानवाधिकार के रिकॉर्ड को ठीक करना चाहते हैं। और वजह यह है कि वो अपने देश में दुनिया भर से निवेश लाना चाहते हैं, और ये निवेश तभी आएगा जब वहाँ का माहौल ठीक होगा। और उन्होंने बहुत सारे सुधार के कार्यक्रम किए हैं मोहम्मद बिन सलमान ने। आपने देखा होगा कि कार चलाने का, महिलाओं को कार चलाने की अनुमति दी गई, पिछले साल ये सब शुरू हुआ। इसके बाद बहुत सारे जो रियायतें हैं लोगों के बीच में वो दी जा रही हैं। तो ये एक तरह से वैश्विक छवि जो है वो सुधारने की कोशिश की जा रही है। अगला क्वेश्चन लेते हैं, देवानंद कुंवर का निधन हुआ है 25 अप्रैल 2020 को, तो वह किन तीन राज्यों के राज्यपाल रह चुके थे? आंसर होगा इसका बिहार, त्रिपुरा और पश्चिम बंगाल। ये तीन राज्यों के राज्यपाल अलग-अलग समय में रह चुके थे। 77 ईयर की उम्र में उनका निधन हुआ है। बिहार में वो 29 जून 2009 से 21 मार्च 2013 तक गवर्नर थे। उसके बाद 25 मार्च 2013 से 29 जून 2014 तक त्रिपुरा के राज्यपाल रहे और फिर दिसंबर 2009 से जनवरी 2010 तक पश्चिम बंगाल के भी गवर्नर का अतिरिक्त प्रभार उनके पास था। वो कांग्रेस से जुड़े थे और असम सरकार में वो कैबिनेट मंत्री भी रह चुके थे। अगला क्वेश्चन है, विश्व बौद्धिक संपदा दिवस कब मनाया जाता है? आंसर होगा 26 अप्रैल। और ये दिवस जो है किसके द्वारा घोषित किया हुआ है? तो विश्व बौद्धिक संपदा संगठन के द्वारा, वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल राइट्स ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा। ओके, तो ये एक इम्पॉर्टेंट डे है और जो बौद्धिक संपदा संगठन है विश्व, उसका, उसकी स्थापना हुई थी 1967 में। ओके, मुख्यालय कहाँ है? स्विट्जरलैंड, जिनेवा में। और पूरी दुनिया के 188 देश इसमें शामिल हैं, भारत भी इसका एक मेंबर है। ओके, अगला क्वेश्चन है, पाकिस्तान की किस महिला खिलाड़ी ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास ले लिया है? इसका आंसर होगा सना मीर। ओके, वो पाकिस्तान महिला क्रिकेट टीम की पूर्व कप्तान थी और 25 अप्रैल को उन्होंने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से अलविदा लेने का ये फैसला किया है। 15 साल तक उन्होंने, आ, उनका 15 साल तक करियर था, 15 साल का। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं और उससे पहले आपको बता दूं कि 2019 का जो इम्पोर्टेंट करंट अफेयर्स है हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में विद नोट्स वो अवेलेबल है, डिस्क्रिप्शन में देख लेना नीचे। ओके, और अभी इस साल का भी जनवरी फरवरी का करंट अफेयर्स अवेलेबल है, डिस्क्रिप्शन चेक कर सकते हो आप। अगला क्वेश्चन है, किस देश में 50 टाइगर रिजर्व को हाई अलर्ट पर घोषित कर दिया गया है Covid 19 की वजह से? आंसर होगा इंडिया। ओके, देखिए पूरी दुनिया में तीन चौथाई बाघ जो हैं वो आ, इंडिया में हैं और भारत में बीमार बाघों की जो देखभाल कर रहे हैं वनकर्मी, उनको भी काफ़ी प्रिकॉशंस रखने को कहा गया है। आपको पता ही होगा कि अमेरिका में वहाँ के जो जू हैं उसमें वहाँ जो चिड़ियाघर है वहाँ पर बाघों में कोरोना का संक्रमण पाया गया था। तो उसके बाद से इंडिया में ये एक जो है प्रिकॉशनरी कदम उठाया गया है। ओके, अगला क्वेश्चन है, पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड यानी पीसीबी ने क्रिकेटर उमर अकमल को मैच फिक्सिंग के दोषी पाए जाने पर कितने साल का प्रतिबंध लगा दिया है? आंसर होगा तीन साल। तीन साल तक का प्रतिबंध लगाया गया है। आ, क्रिकेट के सभी फॉर्मेट से तीन साल तक वो उसमें नहीं जुड़ पाएंगे। ओके, अच्छा, उनको एक मैच में दो गेंद छोड़ने के लिए फिक्सर से दो लाख अमेरिकी डॉलर की पेशकश पेशकश की गई थी। ओके, और भारत के खिलाफ भी उन्होंने दावा किया था कि भारत के खिलाफ जो मैच हो रहा था उसमें भी मैच छोड़ने के लिए पैसे की पेशकश की गई थी। तो इस सब की इंक्वायरी हुई और इंक्वायरी के बाद ये सज़ा दी गई दोषी पाए जाने पर। अगला क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट है, नासा के हबल स्पेस टेलीस्कोप ने 25 अप्रैल 2020 को ऑर्बिट में कितने साल पूरे किए पृथ्वी के ऑर्बिट में? इसका आंसर होगा तीसवां साल, तीस साल पूरा कर लिया। ओके, इस टेलीस्कोप को यूएसए की जो एजेंसी है नासा, तो उसने यूरोपीय स्पेस एजेंसी के सहयोग से बनाया था इसको, और ये काफ़ी सफल रहा। मतलब आकाश को, यूनिवर्स को समझने में इस टेलीस्कोप ने बहुत बड़ी मदद की। इसी टेलीस्कोप ने बताया था कि हमारे ब्रह्मांड का जो है लगातार विस्तार हो रहा है, तो अंतरिक्ष में है और वो बहुत ही इम्पोर्टेंट एक टेलीस्कोप है पूरी दुनिया के लिए। ओके, तो दोस्तों ये था इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स, कैसा लगा ज़रूर बताना, और इसका PDF आप डाउनलोड कर सकते हो, मेरे बगल में लिंक आ गया है, अभी आप इस पर क्लिक कीजिए और डाउनलोड कर लीजिए। वैसे डिस्क्रिप्शन में भी नीचे लिंक अवेलेबल है। और हाँ, जिन लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया ज़रूर करना, साथ में बेल आइकन दबाना मत भूलना। कल मॉर्निंग को मिलेंगे फिर से।